Canara bank में एक ऑनलाइन खाता कैसे खोलें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Bestan Banks में। दोस्तों, यदि आप घर बैठे canara bank में एक ऑनलाइन खाता खोलना चाहते हो, वो भी जीरो बैलेंस के साथ, तो आज का ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में हमने आपको बताया है कि क्या आप canara bank में एक ऑनलाइन खाता जीरो बैलेंस के साथ खोल सकते हो या फिर नहीं खोल सकते हो, और यदि खोल सकते हो तो किस प्रकार से आपको आगे का प्रोसेस करना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, खाता खोलने के बाद क्या क्या फ़ायदे और नुकसान आपको होने वाले हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं इस अकाउंट के यहाँ पर फ़ायदे के बारे में, उसके बाद नुकसान के बारे में। दोस्तों, इस अकाउंट में आपको फ़ायदा ये मिल जाता है कि canara bank एक सरकारी बैंक है और जो कि बहुत ही अच्छी ट्रस्टेबल बैंक है। इसके अलावा इस बैंक के अन्य फीचर्स जो है बहुत अच्छे आपको मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको एक और फ़ायदा मिलता है, canara bank एक बड़ा बैंक है और इसके जितने भी ब्रांचेस हैं बड़ी आसानी से हर एक एरिया में भारत के कोने कोने में अवेलेबल हो जाता है। अब चलिए बात करते हैं इस बैंक के कुछ डिमेरिट्स के बारे में। यहाँ पर आपको पैसे मेंटेन करने होते हैं। हालांकि ये बात अलग है, कुछ लोग मेंटेन नहीं भी करते हैं फिर भी बैंक उनसे चार्ज नहीं काटती है, लेकिन जिनसे चार्ज काटती है उससे बहुत ज़्यादा यहाँ पर मात्रा में बैंक चार्ज काटती है, जिस कारण से लोग जो है इस बैंक से फ्रस्ट्रेटेड हो जाते हैं। दोस्तों, अब चलिए देखते हैं canara bank में क्या हम ऑनलाइन खाता खोल सकते हैं या फिर नहीं खोल सकते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन पे क्लिक करना ना भूलिएगा, ताकि हमारे आने वाले आगे के वीडियोस आपको सबसे पहले मिल सकें। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक और बात मैं बताना चाहता हूँ। ये जो अकाउंट है, इस अकाउंट में भी आपको सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि ATM card, mobile banking, internet banking और पासबुक, चेकबुक वगैरह सारी चीज़ें यहाँ पर मिल जाती हैं यदि आप खाता यहाँ पर ओपन कर लेते हो तो। दोस्तों, सबसे पहले हम अभी canara bank के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं। इस वेबसाइट का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप चाहें तो इस वेबसाइट को चेकआउट कर सकते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं canara bank के अकाउंट ओपनिंग के बारे में। दोस्तों, canara bank का अकाउंट ओपनिंग पहले मोबाइल फ़ोन से होता था। वहाँ पर canara diya ऐप को डाउनलोड करके हम जो है canara bank में बड़ी आसानी से यहाँ पर ऐप के थ्रू अपने अकाउंट को ओपन कर पाते थे। लेकिन आज हम canara bank के ऑफिशियल वेबसाइट पे हैं। मैंने बहुत सारे ऐसे वीडियोस देखे जिसमें बताया जा रहा है कि वेबसाइट के थ्रू अकाउंट ओपन हो रहा है। तो यहाँ पर हम आपको दिखाते हैं कि क्या canara bank में ऑनलाइन अकाउंट ओपन कर सकते हैं या फिर नहीं। दोस्तों, हम यहाँ पर पर्सनल बैंकिंग के सेक्शन में जाते हैं और यहाँ पर सेविंग एंड डिपॉजिट में हम क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमारा canara bank का अगला पेज खुल करके आ जाएगा, जहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा यहाँ पर सेविंग बैंक अकाउंट। हम सेविंग बैंक अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो जो भी canara bank में अकाउंट है उसके कुछ डिटेल्स यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। आप चाहे तो इसे पढ़ सकते हैं। मैंने वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा दिया है। दोस्तों, यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं, यहाँ पर 1000 रुपये यहाँ पर मेंटेन करना होगा। मेट्रन अर्बन मेट्रो जो है, मेट्रो सिटी में, सेमी अर्बन जो भी ब्रांचेस है वहाँ पे। और यदि आप रूरल एरिया में रहते हैं तो वहाँ पर आपको 500 रुपये अकाउंट में मेंटेन करने होंगे। इसके अलावा आपको बहुत सारे यहाँ पर चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। यहाँ पर कुछ चार्जेस वगैरह हैं, वो सारे के लिस्ट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। आप इसमें पढ़ सकते हैं। यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट क्या क्या लगेंगे खाते खुलवाने के लिए।
डॉक्यूमेंट जो यहाँ पर आपको passport, driver licence, PAN card, voter ID card, ऐसा नहीं है कि आपके पास सारा डॉक्यूमेंट रहना चाहिए। यदि आपके पास पैन कार्ड और आधार कार्ड है तो आप जो है बड़ी आसानी से कैनरा बैंक में एक अपने खाते को खुलवा सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर हमने जब सेविंग अकाउंट पे क्लिक किया, लेकिन यहाँ पर वेबसाइट पे कहीं भी एक ऑनलाइन खाता खोलने के लिए अप्लाई करने के लिए ऑप्शन नहीं दिया गया है। दोस्तों मैं यहाँ पर आपका समय बर्बाद नहीं करना चाहता हूँ। मैं आपको डायरेक्टली बता देता हूँ कि कैनरा बैंक में आप एक ऑनलाइन खाता नहीं खोल सकते हैं। दोस्तों प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को छोड़िएगा नहीं, अभी बहुत सारी चीज़ बाकी हैं। यहाँ पर एक मेथड है जिसके थ्रू आप ऑनलाइन खाता तो नहीं खोल सकते हैं, लेकिन ऑनलाइन एक प्रोसेस के थ्रू आप इसमें जो है अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ पर कैनरा बैंक में अपने खाते को खुलवाने में जो समय लगता है उसे बचा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक और सच्चाई बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर यूट्यूब पे बहुत सारे ऐसे नए वीडियोस आपको मिल जाएंगे जिसमें आपको कैनरा बैंक के कैनरा दिया ऐप से जो है अकाउंट ओपनिंग का प्रोसेस दिखाया जा रहा है और वहाँ पर अकाउंट ओपन करके भी आपको दिखाया जा रहा है। लेकिन यदि आप उस प्रोसेस को करते हैं तो वहाँ पर आपका अकाउंट ओपन नहीं होता है, क्योंकि कैनरा दिया ऐप को प्ले स्टोर से अब हटा दिया गया है। अब आप ऐप से अकाउंट को ओपन नहीं कर सकते हैं। दोस्तों मैं भी चाहता तो पुराने कुछ वीडियोस को उठा के यहाँ पर डाल देता और आपको दिखा देता कि आप इस प्रकार से कैनरा बैंक में अकाउंट को ओपन कर सकते हैं, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगा क्योंकि ये सरासर गलत है आपके लिए, आपका समय जो है वहाँ पर वेस्ट होगा। मैंने इस वीडियो को इसलिए बनाया ताकि आपका समय वेस्ट ना हो। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने मैंने लाइव इस वेबसाइट को खोला है और यहाँ पर सेविंग अकाउंट खोलने के लिए ऑनलाइन कोई भी मेथड यहाँ पर हमें नहीं दिया जा रहा है, कहीं भी अप्लाई now का ऑप्शन नहीं दिया गया है। यहाँ पर जो है मैंने थंबनेल्स में इसलिए लगाया था कि आप कैनरा बैंक में एक ऑनलाइन खाता खोल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो है मैं आपको ये चीज़ बता देना चाहता था ताकि आप दूसरे वीडियोस को देख के आपका समय वेस्ट ना हो। अब चलिए देखते हैं कि कौन सा वो ऑनलाइन प्रोसेस है जिसे करने के बाद आप बैंक में जाकर के खाते खुलवाने से अपने समय को बचा सकते हो। दोस्तों आपको उसके लिए गूगल पे चले जाना है और जाने के बाद टाइप करना है। तो यहाँ पर आपको टाइप करना है Canara bank account opening form download. इसके बाद आपको सर्च कर देना है। यहाँ पर ऊपर सबसे पहले आपको कैनरा बैंक का ऑफिशियल वेबसाइट देखने को मिल जाएगा। इसका भी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, उस पर क्लिक करके आप इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। इस वेबसाइट को आपको ओपन करना होगा। ओपन करते ही यहाँ पर कैनरा बैंक का ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा download account opening form from here, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसा ही आप इस पर क्लिक कीजिएगा यहाँ पर एक PDF आपके सामने खुल करके आ जाएगा। सबसे पहले आपको इस फॉर्म को डाउनलोड कर लेना होगा। दोस्तों अब यहाँ पर हमारे सामने एक फॉर्म खुल करके आ चुका है। इस फॉर्म को हमें यहाँ से डाउनलोड कर लेना होगा। यहाँ पर हम इस फॉर्म को सेव कर देते हैं। अब आपको करना क्या होगा कि आपको इस फॉर्म को यहाँ पर फिल कर देना होगा। जितने भी डिटेल है, यदि आपको कोई दिक्कत आ रही है फॉर्म फिल करने में तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछें। हम कंप्लीट फॉर्म फिलिंग का प्रोसेस आपको अपने वीडियो में लाइव करके दिखा देंगे किस तरीके से आपको फॉर्म फिल करना है।
दोस्तों, फॉर्म को फिल करने के बाद आपको अपने ब्रांच से कांटेक्ट करना होगा और आप चाहें तो ऑनलाइन इस फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं और आपको ब्रांच से कांटेक्ट कर लेना होगा। और तो यहाँ पर जो है आपको KYC verification होगा और आपका खाता खोल दिया जाएगा। यदि आपके ब्रांच वाले कहते हैं कि नहीं, हमें हमारे फॉर्म लेकर के ही आना होगा, तो आप इस फॉर्म को फिल कर लीजिएगा और आप यहाँ पर ब्रांच में लेकर के इस फॉर्म को चले जाइएगा। वहाँ पर आपको किसी भी तरीके का फॉर्म फिल करने में समय का वेस्टिंग नहीं होगा और वहाँ पर फटाफट से आप अपने फॉर्म को जमा कीजिएगा और आपका खाता फटाफट से वहाँ पर खोल दिया जाएगा। वहाँ पर आपको लाइन में नहीं लगना पड़ेगा और आपका बहुत सारा समय जो है बच जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि मैंने आपको बताया कि आप किस प्रकार से canara bank में एक ऑनलाइन खाता तो नहीं खोल सकते हैं, लेकिन आप किस प्रकार से खाता खोलने के लिए अपने समय को बचा सकते हैं। दोस्तों, आप हमारे वीडियो को प्लीज़ डिसलाइक ना कीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो को हमने बड़ा ही मेहनत से बनाया है और मैंने ये चीज़ देखी कि बहुत सारे लोग हमारे पुराने वीडियोस पे कमेंट कर रहे हैं कि हमें हमारा canara bank में अकाउंट ओपन नहीं हो रहा है। तो मुझे ऐसा लगा कि लोगों का समय बर्बाद हो रहा है वीडियो को देखने से, तो इसलिए हमने इस नए वीडियो को बना दिया। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो में दी गई जानकारी आपको बेहद पसंद आई होगी। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और इस पर कमेंट जरूर करें और ऐसे ही वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।